नमस्कार साथियों स्वागत और अभिनंदन आप सभी का साथियों आज इस बिंदू के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं वो है आपके राजस्तान में शहकारिता या फिर राजस्तान में शहकारी आंदोलन बहुत टप टॉपिक माना गया है लेकिन इनकी जो पष्ट भूम राजस्तान में शहकारी आंदोलन सबसे पहले तो आप ये समझिए कि शहकारी आंदोलन हुए ही क्यूं देखिए हमारे यहां पर जो कर्शक हैं जो मजदूर हैं जो भूमी हीन हैं जो बेरोजगार हैं और ऐसे भी बहुत सारे शमूदाई जिनको आई के मामले में पिछड सबसे नाम हैं शेहकारिता साथ उन सबद ही है शेहकारिता सहहकार्त होता है सभी और कारिता होता है कारिय सबी मिलकर करेंगे तो सबी काविकाष होगा इसकी पष्ट भूमी से कौन कौन से 21 मनते हैं आपके एक्जाम के लिए वह देखेगा बहूत important topic है ये। राजस्तान में शहकारी आंदोलन, देखे, सबसे पहले तो ये समझे, शहकारिता का सिध्धान्त या नारा क्या था, तो एक सब के लिए, सब एक के लिए, वेरी वेरी इंपोर्टेंट, कई बार पुछा जाता है, सहकारिता का सिध्धान्त क्या है, एक सब के लिए, सब एक क पुछा जाएगा कि राजस्तान में शेहकारी आंदोलन की शुरुवात कब हुई तो याद रखे 1904 में और कहां से तो याद रखेगा अजमेर से अब ये कुछ नए डाटा है आपको पुछा जाए कि राजस्तान के अंदर केंद्रिय शेहकारी बेंक कितने हैं तो याद रखेगा 29 आपको पुछा जाए राजस्तान में जिल्ला दुग्द संग कितने हैं तो याद रखेगा तेबीश और आपको पुछा जाए राजस्तान में शेहकारीता दिवस कब मनाय जाता है तो याद रखेगा सात Whewley, साथ ही राजस्तान में शेहकारीता दिवस है यह है इसकी छोटी सी पश्ट भूमी लेकिन शेहकारी के इतिहास से कौन कौन से क्यूशन मनते हैं वो भी समझी ये तो किलिए ना डाइरेक्ट वन लाइनर क्यूशन है सेकारिता का सिद्धान इसका उदेशे राजस्तान में कब शुरुवात हुई राजस्तान में केंद्रे शेकारी बेंग कितने हैं जिल्ला दुग दिसंग कितने हैं और राजस्तान में शेकारिता शिमीती तो याद रखेगा 1905 में और कहां पर तो भिनाय अजमेर में आपको पुछा जाए राजस्तान में शर्वे पर्थम केंद्रिये सहकारी बेंक की स्तापना कहां पर की गई अजमेर के अंदर और कब तो याद रखेगा 1910 में आपको पुछा जाए राजस्तान में शर् कारिता अधिनियम बनाया था कब 1915 में आपको बुचा जाए कि राजस्तान में शर्वे परतम सहकारी कर्शी बेंग की स्थापना कहां पर हुई तो याद रिखीगा डींग भरतपुर और कब 1904 में ये सहकारिता से संबंदित इतियास से संबंदित क्युशन है कि राजस्तान में शर्वे परतम सहकारी शिमिति का घटन कब और कहां किया गया राजस्तान में शर्वे परतम केंद्रिय शेहकारी बेंग की स्थापना कहां और कब हुई राजस्तान में शर्वे परतम ऐसी कौन सी रियासत थी जिसने श्वेम का सहकारिता अधिनियम बनाया और कब और ए एक्यूशन ये के राजस्तान में शर्व परतम सहकारी कर्शी बेंग का घटन कब और कहां हुआ एक्यूशन ये भी है साथियों वेरी वेरी इंपोर्टेंट के आजादी के बाद राजस्तान में पहली बार शेहकारी समीती विधायक कब पारित किया गया तो याद रखेगा 1953 में और ये राजस्तान का पहला विधायक था जो किसे समन्दित शेहकारी से एक क्यूशन वेरी वेरी इंपोर्टेंट और बता रहा हूँ आपको राजस्तान की पर्थम महिला नागरिक शेहकारी बैंक कहां पर है कब इस्तापित है और इस बैंक का नाम क्या है आपको पूछा जाए राजस्तान की पर्थम महिला नागरिक शेहकारी बैंक तो इसका पूरा नाम है आपके राजपुताना महिला नागरिक बैंक ये कहां पर इस्तापित है जेईपुर में और कब इस्तापित हुई थी तो याद रखेगा 1995 में साथियों ये जो बातें थी आपके ये सहकारी की पष्ट भूमी से थी एक क्यूशन के सहकारीता का शिदान्त नारा क्या उद्देशी सुरुवात वर्तमान के अंदर राजस्तान में केंद्रे शेकारी बेंग कितने हैं वर्तमान में जिला दुग्द संग कितने हैं राजस्तान में शेकारीता दिवश्का मनाया जाता है और इससे के अलावा या आ परतम सिम्मिती बेंक अधिनियम या फिर कर्शी बेंक और यह आपके आजादी के बात की बाते हैं और इसके अलावा परतम महिला नागरिक शेहकारी बेंक बाते और भी है संस्ता की लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो यह थी आपके शेहकेरिता भूमी से संबंदित पूरी उसक रेने वड़ा है चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में तब तक के लिए धन्यवाद